हेलो भाई हो कैसे हो आप सब और आज मैंने अपने Asus Zenfone Max Pro M1 में Lineage OS 15.1 को इंस्टॉल किया है जो कि कस्टम रॉम है और कस्टम रॉम में काफी कमाल की रॉम है और आज किस वीडियो में मैं आपको सारे ही अमेजिंग फीचर्स बताऊगा कि क्या कुछ इसमें बेटर मिलता है स्टॉक रॉम से जो कि अपने Max Pro में मिलती है और क्या आपको इसको इसको इंस्टॉल करना चाहिए और क्या इंस्टॉलेशन प्रोसेस है इस अब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो है गाइस इस अभी शेक और इस वीडियो को यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले यहां पर बात कर लेते हैं इसके look and feel की क्या कुछ फीचर्स आपको मिलते हैं वो सब यहां पर दिखा जेता हूँ तो सबसे पहले यहां पर आप देख पाऊगे launcher जो में मिलता है वो कुछ इस तरी किसे यहां पर देखने को मिल जाएगा बेसिक है जैसा आपने store crop में मिलता उसी की तरह यहां पर देखने को मिलेगा बट आइकन यहां पर डिफरेंट है तो यह सब यहां पर डिफरेंट है नॉर्मल आपका app drawer कुछ इस तरी किसे स्वाइप करने पर उपन हो जाएगा लेफट से आपको हिंहा पर आपको यहां पर आपने ऐप्स मिलेंगी कुछ सब अपर आपको ओडियो एफेक्स चेंज करने के लिए उडियो के उप्षेंट सब्यार के बगरा के कुछ आपने रिफ्जैन करेंगे तो अपनी अकॉडिंग यह चेंज कर सकते हो बैस और यहां पर जो camera app हमें मिलती है वो snapdragon camera app है जैसे कि हमें फोर में मिलती है तो उसकी slightly better वाला version आपको यहां पर देखने को मिलता है बढ़ यहां पर आपको यही वाली camera app देखने को मिल जाएगी बट इस camera app में अच्छी बात है कि यहां पर आपको 4G वीडियो का support भी मिलता है प्लस यहां पर आपको video stabilization का option भी मिलता है तो यह काफी अच्छी बात है मैंने इस पर already video बनाई है अब ही stockroom में कैसे use करना है वो आप check out कर सकते हो मेरे channel पर ही link है बट यहां पर आपको time lapse का option मिल जाएगा तो यह अच्छी बात है कि camera में option मिल जाते हैं उसके बाद यहां पर आपको कुछ और apps मिल जाती है basic वाली जो camera calculator यह सारी apps है files का है FM radio है gallery app मिल जाती है recorder है तो FM radio कुछ इस तरीके से मिल जाएगा और यहां पर आप देख सकते हो files अपने normal वाली जो होती है यह मिल जाएगी तो यह सारी basic apps है यहां पर आपको recorder मिलता है जिससे आप screen record कर सकते हो sound record कर सकते हो तो यह feature यहां पर मिल जाते है बड़ जो main setting है वो अपनी यहां पर setting में जाने के बाद आपको पता चलेगी look wise guys exactly similar है जो stock यहां पर Android Oreo 8.1 पर होता है but about phone में आप जाओगा तो यहां आपको दिख जागा कि Liner OS version अपना जो भी है और security patch आप यहां से check out कर पाओगे मेरा यह latest build नहीं था बड़ आपका security बच यहां पर different हो सकता है सबसे पहले आप जाओगे display में आपको main changes यहां पर आपको देखने को मिलेंगे तो यहां पर कुछ option आपको देखने को मिलेंगे दे से पूरा यह color calibrate कर सकते हो डिस्पले को तो यह आप अपर रहे है accordingly जैसे आपको अच्छा लगता है वो change कर सकते हो बहुत सारे option आपको यहां पर color calibration के देखने को मिल जाएंगे उसके बाद आपको यहां पर reading mode का option मिलता है जिसमें आपकी display पूरी यहां पर gray हो जाती है तो black and white display आप इसको बोल सकते हो यह wind light की तरह एक feature है Android P में wind mode का तो वैसे ही कुछ में देखने को मिलता है उस तरीके से काम करता है तो यहां पर बहुत सारे option आपको देखने को मिल जाएंगे उसके बास second option आपको यहां पर मिलेगा style का जिसमें जाने के बाद अपने जो color की UI है अपने system UI उसको change कर सकते हो dark mode enable कर सकते हो यहां पर आपको dark mode मिल जाता है और accent color भी आप यही से change कर पाऊगे तो यह option भी आपको यही पर मिल जाएगा और wallpaper के accordingly भी आप इसको change कर सकते हो तो यह सारे option आपको यहां इस setting में देखने को मिल जाएंगे उसके बाद यहां पर double tap to sleep का feature आपको देखने को मिलता है जिससे आप double tap करोगे तो आपकी screen यहां पर off हो जाएगी और जाओगे आप system में तो आपको और भी option दिखेंगे buttons के तो buttons में जाने के बाद आपको मेरे जो favorite feature है navigation barg में जाने के बाद आप invert button layout को on करते हो तो आपको जो back button है वो right side आया त और multitasking button left side आया था तो यह काफी अच्छा लगता है और यहां पर extra button add करने का भी option है तो यहां पर आप add भी कर सकते हो clipboard वगरा को तो यह भी एक अच्छा option है बाकि यहां पर आप power button जो है वो भी यहां पर आप customize कर सकते हो navigation button में आप काफी ज़दा जो long press actions है वो यहां पर आ सारे option आपको यहां पर दिखेंगे power button की बात करते हो यहां पर आपको end call करने का option है उसके बाद आप long press करते हो तो torch भी यहां से on कर सकते हो तो यह option भी आपको देखने को मिल जाता है बाकी home button वगरा से आप select कर सकते हो कि क्या आपको action चाहिए double tap long press का तो यह सारे आप तीनो तो आगे पीचे यहां पर tracks को आप change कर सकते हो यह सारे feature यहां पर देखने को मिल जाएंगे तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं इस ROM को install करने के लिए आपके phone में TWRP recovery का होना जरूरी है अगर आपके phone में पहले से installed है तो अच्छी बात है और अगर आपको नहीं पता है कै कैसे install करना है तो उसके लिए video मैं already बना चुका हूँ आप ऊपर card में चेक आउट कर सकते हैं और description में भी आपको link मिल जाएगा तो वह आप देखके install कर पाएंगे और एक पर यह आपके phone में TWRP recovery install हो जाती है तो आपको क्या करना है आपको video के description से Lineage OS 15.1 का latest version को download करना है जो को download कर लेना है तो इन दूनी files को download करने के बाद आपको क्या करना है आपको अपने phone में जाना है जिसमें TWRP recovery install है Zenfone Max Pro में आपको करना है power off phone को और power off हो जाने के बाद एक बार ही आपको क्या करना है power button को press करना volume down button को एक साथ press करके रखना है ताकि आपका phone TWRP recovery में यहापर boot ह हो जाए एक बार ही आपका phone TWRP recovery में यहापर boot हो जाता है मैं अपने Zenfone Max Pro में red wolf recovery को यूज कर रहा हूं बड़ आप normal recovery भी यूज यहाँ पर कर सकते हैं तो दोने यहाँ पर सेम होती है बस तोड़ा बहुत फरक आपको देखने को मिल जाता है और आपको क्या करना है आपको स PC SD card में store कर सकते हैं तो आपको backup एक बार ही complete हो जाता है तो आपको क्या करना है आपको जाना है वाइप में जाने के बाद आपको क्लिक करना है advanced wipe पे advanced wipe में जाने के बाद आपको ये सारे चीजे इसलेट कर लेनी है System, Data, Delv2 Cache, Vendor और ये पांचो चीजे को सलेट कर लेना है Data, Delv2 Cache, System और Vendor तो सारी चीजे को यहांपर सलेट कर लेना इन पांचो चीजे को जो मैंने आपको स्क्रिनर पर दिखाई है और आपको कर देना है swipe to wipe swipe to wipe अगर आएक बारी आपका हो जाता है आपको जाना है back home screen पे और जाना है install में और install करना है lineage os 15.1 जो की latest यहाँ पर file है आपको click करना है उस file पे और swipe to confirm flash कर देना है एक बारी आपकी ROM file flash हो जाती है उसके बाद आपको gapps को यहाँ पर flash करना है आपको gapps को select करना है और swipe to confirm flash यहाँ पर कर देना है तो यह दोनी files यहाँ पर एक बार completely install हो जाती है तो आप अपने phone को reboot यहाँ पर कर सकते हो first boot यहाँ पर आपको 3-4 लग जाएंगे तो आपको यहाँ पर वेट करना है और initially set up कर लेना और आप यूज कर पाएंगे अपने LineageOS 15.1 को तो इस तरह के साप इस्टाल कर सकते हैं तो गाइस अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो यार इस वीडियो को लाइक करो अगर आपके कुछ डाउट्स है इस ROM को लेकर कुछ भी डाउट्स है तो मुझे नीचे कमेंट्स में पूछ लेना मैं आपके रांसर कर दूँगा और मुझे पताना आप कौन सी ROM स्वाली वीडियो या कौन सी वीडियो दिखना चाहते हैं अपने मैक्स प्रो पे और अभीके लिस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक केर